नमस्कार मैं हूँ वज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बॉलिवुट में शुडवाती दौर से ही स्टास के शूट पर फाइटिंग सीन, स्टंस और आक्शन करने के चलते घायल होने का सिलसिला आज भी जारी है पुराने अक्टर्स की बात करें तो इसमें अविता बच्चन का नाम सबसे पहले आता है जब वो फिल्म कुली की शूटिंग के दौरान एक फाइटिंग सीन में बुरी तरह से घायल हो गये थे और आज भी उन्हें ये दर्द परिशान करता है ऐसे में आज हम बात करेंगे बॉलिवूट के उन नए अक्टर्स की जो शूटिंग के दौरान बड़े हाथ से का शिकार हो गये और आज भी उन्हें दर्द परिशान करता है सबसे फेले बात करेंगे शारूख खान की साल 2010 में आये फिल्म दोलह मिल गया मैं उन्हें गेस्ट रोल में देखा गया था लेकिन एक सीन के दरान उन्हें कंधे में गहरी चोट लगी और आज भी उनके कंधे का दर्द उन्हें परिशान करता है अभिशेक बच्चन साल 2012 में रिलीज हुई कॉमेडी और ड्रामा फिल्म बोल बच्चन में अभिशेक बच्चन के काम को काफी सरहा गया लेकिन फिल्म के एक सीन के दरान जब रिक्षे से कहीं जा रहे थे तो वो गिर गय थे जिससे उनके हाथों और कंधों में चोट आई अक्षे कुमार साल 2012 में आये फिल्म राओडी राठोर में अक्षे को एक खतरनाक सीन का अंजाम भोगतना पड़ा सीन में उनके कंधे में गहरी चोट आये जिसके चलते कि लाडी कुमार को शूटिंग रोकनी पड़ी रितिक रोशन बॉलिवूड के सूपर हीरो रितिक रोशन फिल्म इंडस्ट्री में अपनी एक खास पहचान रखते हैं आपको बता दे कि साल 2012 में आये फिल्म अगनिपत में उन्हें कई खतरनाक स्टन्ट सीन करने पड़े जिसके दौरान उन्हें काफी चोटे आई थी रनवीर सिंग रनवीर सिंग बॉलिवूड के नए सुपर स्टार है आपको बता दे कि रनवीर सिंग किसी फाइट सीन और स्टन के चलते नहीं बलकि एक डांस शूट करते समय प्लैटफॉर्म से गिरकर घायल हो गये थे और इसकी वज़स से इनके चेहरे पर चोट के पढ़ गया था इस सीन में वो एक्टर पुनीत इससर से लड़ते नजराते हैं इस दोरान पुनीत का एक पंच अमिताफ के पेट में घलती से लग जाता है उस दिन से लेकर आज तक अमिताफ बच्चन उसका हड़ जाना भुगत रहे हैं तो यह हैं बॉलिवूड के वो स् थे बुरी तरह से घायल इस वीडियो में फिलाल इतना ही